mission 2024 को लेकर तमाम पार्टियाँ संगठन विस्तार करने में जुटी हुई हैं। एक तरफ सुभाषपा ने अपना संगठन विस्तार किया तो दूसरी तरफ RLD ने भी अपना संगठन विस्तार किया है। क्या इसके पीछे की सोच है, किस तरीके से mission 2024 को लेकर तैयारियाँ चल रही हैं, यही हम बात कर लेते हैं। RLD के राष्ट्रीय महासचिव हैं राजेंद्र शर्मा जी। आ, शर्मा जी, आपसे जानना चाहूंगा कि देख रहे हैं कि राष्ट्रीय लोकदल लगातार अपने अलग अलग जिलों में संगठन का विस्तार कर रहा है, तो ये माना जाए कि mission 2024 को लेकर एक एक कदम आगे बढ़ाया जा रहा है?
देखिए, किसी भी राजनीतिक दल को संगठन तो जमीनी आधार देता है और हमारा प्रयास है, जैन जी बार बार कह चुके, ब्लॉक स्तर से लेकर के जिला स्तर पर, मंडल स्तर पर और प्रदेश के हर जिले में संगठन को बनाया जाए। ये संगठन पार्टी का मुख्य आधार होता है, इसलिए सब जगह बनाया जा रहा है। इसमें चुनाव 24 का हो, कोई भी चुनाव हो तो लड़ा ही जाएगा।
अच्छा, एक एक चीज देख रहे हैं कि भाई जातियों का एक ख्याल रखा जा रहा है, जैसे कहते हैं कि हर चीज़ को, हर वर्ग को कुछ ना कुछ दिया जाए, तो उसमें भी एक देख रहे हैं कि जो अब आज संगठन विस्तार किया है उसमें भी तमाम चीज़ें ऐसी देखी जा रही हैं।
लोकदल जो है जातीयता, धर्म, इन सब चीज़ों ऊपर करके समाज और सबके विकास की बात सोचता है। जाति अपनी जगह, मगर हम लोग ये प्रयास करते हैं संगठन में सक्रिय, निष्ठावान और जो ईमानदारी से किसान गरीब की बात करता है उन लोगों को आगे बढ़ा जाए। संगठन में उनको पद दे करके आगे बढ़ाने का प्रयास लोकदल सदैव करता है।
अच्छा, अगर अब तक की बात करें, अगर कि भाई जो इस तरीके का इस वक्त जो माहौल चल रहा है, उस माहौल के हिसाब से 2024 के लिए आप खुद को कितना तैयार मानते हैं, मतलब राष्ट्रीय लोकदल?
लोकदल गठबंधन के साथ चुनाव लड़ेगा और हमें आशा और उम्मीद है पूरा गठबंधन उत्तर प्रदेश में या प्रदेश के बाहर भी जहां संभव हो पाएगा पूरी शक्ति समर्पण के साथ चुनाव लड़ेगा और ये चुनाव हमारा गठबंधन भारी बहुमत से हर जगह जीतेगा।
अच्छा, जिस तरीके से खतौली चुनाव के नतीजे आए, कहीं ना कहीं ये विपक्ष पार्टियों को या खासतौर से तमाम पार्टियों को आपने सोचने के लिए मजबूर कर दिया। जिस तरीके से BJP को लेकर आप अक्सर हमलावर राष्ट्रीय लोकदल नजर आती है कि खतौली उपचुनाव के जो नतीजे आए वो कहीं ना कहीं एक दिशा बदलने की या ये कि राष्ट्रीय लोकदल गठबंधन का जो कारवां है वो अब नई उम्मीदों के साथ आगे बढ़ चला है।
देखिए, खतौली में राष्ट्रीय अध्यक्ष जयंत जी ने एक तो गांव-गांव, बूथ-बूथ जाकर के मतदाता को खड़ा होने का प्रयास किया और मतदाता खड़ा भी हुआ। मैं पहले भी कह चुका हूँ, जब मतदाता चुनाव लड़ाता, चुनाव जीता जाता है। खतौली का चुनाव इस बात का प्रमाण है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष से लेकर आम कार्यकर्ता ने मेहनत किया, जनता को जोड़ा और भारतीय जनता पार्टी की सरकार की नीतियाँ जो हैं वो अस, वो सारी सरकार हर क्षेत्र में असफल हुई है, उनको उजागर किया, इसलिए हमारी पार्टी वहाँ जीती।
अच्छा, ऐसे क्या मुद्दे रहेंगे जो आपको लगता है कि 2024 में BJP के विजय रथ को आप लोग रोक पाएंगे?
देखिए, मुद्दा तो सबसे बड़ा है कि नौजवान, रोजगार, किसान, ये मुख्य मुद्दे हैं। किसान आज परेशान है, किसान को बेइज्जत किया गया है। किसानों की सैकड़ों किसान अपनी मा, सही मांगों को लेकर के धरने पर थे। इतना लंबा धरना कभी किसी का चला ही नहीं और किसानों ने अपनी मांगों को लेकर शहादत दी। उसका बदला किसान, गरीब सारे एक मोर्चा बना करके उत्तर प्रदेश के चुनाव में लेंगे।
अच्छा, एक और मेरा आपसे सवाल है, मोहन भागवत है, उनके बयान को किस नजरिए से देखते हैं?
भागवत जी का बयान दरअसल में जातीय एक सत्य है, जाति इस देश में सत्य है और जो हजारों साल, लंबे साल, लंबे समय से एक व्यवस्था है, कोई एक व्यक्ति उसको कहने से एक दिन में वो नष्ट नहीं होती। अब ये किसने बनाया, किसने नहीं बनाया, ये तो भागवत जी बताएं कि उन्होंने किस सोच से बयान दिया है। मगर ये सच्चाई है कि मैं जितना जानता हूँ, द्वापर त्रेता से राम की कोई जात जानता था, राम तो राम है, मगर उनको क्षत्रिय किसने बनाया? हम्म भगवान कृष्ण जो है वो तो भगवान है, कृष्ण भी भगवान है, उनकी जाति किसने खोजी? इसलिए जहाँ धर्म सत्यता है, जहाँ धर्म सत्यता है वह जाति भी इस देश में सत्यता है। उसे माने ना कोई माने, वो चीज़ें हैं, उसको हम एक दिन में ख़त्म तो कर नहीं सकते। अब भागवत जी ने किस आधार पर कहा पंडितों ने बनाया, पंडित से उसका मायने क्या है? मैं तो हर विद्वान को पंडित मानता हूँ, मैं जातीय ब्राह्मण नहीं मानता हूँ या जातीय पंडित कोई नहीं होता, बल्कि विद्वान आदमी पंडित होता है। यदि वो कह रहे हैं विद्वानों ने जाति बनाई, तो इसका उत्तर तो भागवत ही दे सकते हैं।
अच्छा, जैसे कुछ चौपाइयों पर, रामचरितमानस की कुछ चौपाइयों पर, हाँ, जो आपने देखा कि स्वामी प्रसाद मौर्य का जो बयान है, आप देख रहे हैं तमाम तरह के हमलावर BJP हो गई है, तमाम चीजें निकल के आ रही हैं, हम इसके साथ हैं, हम उसके साथ हैं, उनके किस नजरिए से देखते हैं जो उन्होंने कहा?
मैं ये मानता हूँ, ये पार्टी की राय नहीं, मेरी राय ये है कि आज इस देश के सामने बहुत सवाल है, बहुत सवाल हैं। करोड़ करोड़ों नौजवान के रोजगार का सवाल है, किसान का सवाल है, गरीब का सवाल है, भूमिहीन का सवाल है। सारे सवालों के बीच में ऐसे प्रश्नों को लाना मेरी राय में ज़्यादा समझदारी नहीं होगी। मगर मौर्य जी ने किस संदर्भों में बात की वो बता भी रहे हैं और वो बताएंगे भी।
कॉमन सिविल कोड को लेकर कुछ कहना चाहेंगे?
नहीं, इस बारे में मैं, क्योंकि ये मामले राष्ट्रीय स्तर के हैं, तो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी कभी उनसे बात हो तो पूछिएगा उनकी क्या राय है।
लेकिन यह है, फिर चुनाव पे आ जाता हूं कि राष्ट्रीय लोकदल mission 2024 की तैयारी में कोई कोर कसर नहीं, पूरी घेराबंदी कर रहे हैं आप लोग।
नहीं, घेराबंदी नहीं कर रहे हैं। हम एक राजनीतिक पार्टी हैं और जहां हमारा काम सड़क से सदन तक लड़ना है, चुनाव भी हमारा मकसद, हमारा क्या हर राजनीतिक पार्टी का ध्येय होता है, लक्ष्य होता है, वो हमारा निश्चित लक्ष्य है कि हमारे लोग पार्लियामेंट में जीते हैं, उसके लिए भरपूर प्रयास हम कर रहे हैं, करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो देखिए, RLD के राष्ट्रीय महासचिव हैं राजेंद्र शर्मा जी, उनका सीधा कहना है कि सड़क से संसद तक हम आवाज़ उठाते हैं और उसी मिशन पर निकले हुए हैं। गरीबों की बातों, मजदूरों की बातों, किसानों की, नौजवानों की, सबकी बातों को राष्ट्रीय लोकदल पूरी मजबूती से उठाएगी और जो गठबंधन है उस गठबंधन के सहारे 2024 में कुछ बड़े बदलाव का वो संकेत भी दे रहे हैं। वीडियो जर्नलिस्ट सत्येंद्र सिंह के साथ सनुज शर्मा, ABP Ganga, Meerut.
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।